Free subscribe कीजिए jawabi baba चैनल को और बेल आइकन को दबाएँ रोज पाएँ ऑसम नॉलेज वीडियोस।
दोस्तों, कई लोगों को मैंने देखा है कि hashtags का मतलब समझने में थोड़ी कन्फ्यूजन होती है। वो ये नहीं समझ पाते कि hashtags का यूज़ क्यों हो रहा है। कोई बात लिखनी है, कोई टॉपिक लिखनी है, कोई पोस्ट करनी है तो ऐसे ही लिख लो, ये hashtags का जो सिंबल है ये क्यों यूज़ कर रहे हो। आज के वीडियो में मैं ये बहुत ही छोटे वीडियो में दो तीन मिनटों में आपको बताता हूँ hashtags का मतलब क्या होता है, क्या बेनिफिट है, क्यों लोग यूज़ करते हैं। बहुत ही छोटा वीडियो, देखते रहिए वीडियो को आगे। मेरा नाम है हुसैन, आप देख रहे हैं jawabi baba चैनल। Let's begin. तो दोस्तों, ये स्क्रीन पे आप सिंबल देख रहे होंगे, ये जो साइन है इसी को hashtags बोलते हैं। इस hashtags को एक सिंबल लोगों ने बना रखा है कि चलो भाई इस टॉपिक को यूज़ करते हैं, इस इस सिंबल को यूज़ करते हैं, और जो भी उनको बात लिखनी होती है social media पे, जो भी पोस्ट करना होता है, जो कंटेंट अपलोड करना होता है, वो उस कंटेंट का जो नाम है उसको hashtags का यूज़ करके पोस्ट करते हैं। इसका मकसद बहुत ही बहुत ही सिंपल है। इंटरनेट पे हर वक्त हर सेकेंड हज़ारों टेराबाइट्स का डेटा अपलोड होता है पूरी दुनिया, ठीक है। तो इतने बड़े डेटा जंगल में आपको अगर कोई जानकारी चाहिए तो वो आपको कैसे मिलेगी? बहुत ही सिंपल है कि आप hashtags, जिस बारे में भी आपको पोस्ट देखनी है, कंटेंट देखना है, उस कंटेंट का नाम लिखो और फिर आप जब सर्च करोगे तो उस hashtags टॉपिक से रिलेटेड सारा कंटेंट अपने आप फिल्टर, अपने आप सॉर्ट होके आपको दिखने लग जाएगा। लोग इसका यूज़ इसलिए करते हैं ताकि जो भी वो पोस्ट कर रहे हैं, वो पोस्ट, वो कंटेंट उन लोगों को दिख सके आसानी से जो उस ब्रॉड टॉपिक के बारे में इंटरेस्ट रखते हैं, उसके बारे में जानकारी रखते हैं, उसको देखना चाहते हैं। एक बहुत ही छोटा एग्जांपल देता हूँ। आप आए दिन Twitter पे देखते हैं hashtags टॉपिक, अलग-अलग टॉपिक्स ट्रेंड होते रहते हैं। वो इसलिए होते हैं, जब आप किसी भी hashtags टॉपिक को ट्रेंड पे क्लिक करोगे तो आप जब क्लिक करते हो तो आप देखते हो कि जितनी भी पोस्ट, जितने भी ट्वीट्स होते हैं, सारे के सारे उसी टॉपिक से रिलेटेड होते हैं। तो जो लोग वो ट्वीट कर रहे हैं वो hashtags जान के यूज़ कर रहे हैं, वो ऑटोमेटिकली hashtags अपने आप वहाँ पे नहीं आ रहा है, वो जान के उसको यूज़ कर रहे हैं, रीयूज़ कर रहे हैं, रीट्वीट कर रहे हैं। क्यों? ताकि जो भी लोग उस टॉपिक से जुड़ी हुई जानकारी देखना चाहते हैं या उस ब्रॉड टॉपिक से इंटरेस्ट रखते हैं, वो लोग जल्दी से ये कंटेंट देख सकें। और ये social media में लोगों की होड़ भी है कि अगर कोई किसी टॉपिक पे लिख रहा है तो वो चाहेगा कि उस टॉपिक से जुड़े हुए लोग उस कंटेंट को पढ़ें, उसको लाइक करें, Subscribe करें, Share करें। ये एक होड़ तो social media पे लगी रहती है। तो hashtags एक आसान तरीका है किसी भी कंटेंट को आसानी से फिल्टर करने के लिए, ठीक है। तो ये था hashtags का मतलब। अगर आपको समझ में आ गया तो फिर लाइक भी कर दिए, Subscribe भी कर दिए, Share भी कर दिए। इस तरीके के टेक्नोलॉजी ज्ञान वाले वीडियोस मैं अपने चैनल पे बनाता रहता हूँ। I will see you in the next one. Hope you like the video. Thank you.